आज एक छूटा सा टॉपिक लेंगे बहुत सुरुआट मैस की जो सुरुआट का टॉपिक होता है बहुत सारे योग जो पढ़ाने वाले लोग भी है तो सोचते कि यहाता होगा यहीं पर पढ़ाने वाले लोग है महां गलत हो जाते हैं कि बहुत सारे students हो सकता है वो graduation में हो पोस graduation में हो मगर इन सारे topics पे hesitate करते हो और कभी भी वो सही से शुरुआत ना कर पाए हो तो एक ऐसा topic जो बहुत important है बट यह लगता है कि सबको आ रहा होगा तो इस चीज को नमान कर एक सुरुआत से बिल्कुर बेसिक टाम में बात नमबर सिस्टम जानते हैं कि नमबर सिस्टम कैसा और किस तरीके से नमबर सिस्टम को डिवाइट करके रखा है उन सारी छोड़ी बातों को अब हम लो डिसकस करेंगे जो नमबर सिस्टम में उनको भी uncomfortable feel होता है आज की वीडियो में नमबर सिस्टम पे सारे type के numbers को हम लो ड ठीक है तो नमबर सिस्टम कैसा से पहले पहले से सुरुवात करते हैं कि एक नमबर सिस्टम में सबसे से पहली सुरुवात नेचुरल नमबर की हुई capital N से denote करते हैं जब भी हम लोगोंने सुरुवात में गड़ित सीखी है तो हमें से सुरुवात से सिखायागा कि एक दो तीन चार पांचे साथ आट नौ दस तो यह जो भी गिंती सिखायागी सिखाया गई कि जब कोई चीज एक या दो चीजे होती हैं बहुत ज़ा चीजे नहीं होते तो सिस्टम बनाने की रोध नहीं है जैसे कि रोड हो और रोड पे एक ही दो गाड़िया हो तो रोड पर कैस चलना है लेफ्ट चलना राइट चलना यह मतलब नहीं है आपर हैल्मेंट या इन की सुरवात हुई काौंटिंग की सुरवात हुई तो नंबर सिस्टम में नेचरल नंबर आयए फिर आगे जब आए अगे इस तब सिस्टम बनाया गया ठीक है तो यह वहां पर नेचरल नंबर की हाईलाइट है आपके सामने मैंने वो सारी इनका कोई ending नहीं, that is infinite, इस सुरुवात इनकी है, difference between any two consecutive consecutive का मन्दाब है लगातार क्रमागत मन्दाब इसमें और इसमें अंतर कितने का है one का है इसमें इसमें का अंतर कितना है इसके आगे तो अब five के आगे जाना है तो एक किड अंतर पर जाना है तो एक के आगे अंतर पर जाएंगे तो कितना हैगा 6, उसके आगे जाना होगा तो 7, तो ऐसे सारे natural number आप लोग एक से सुरुवात करिए, एक एक के अंतर पर आप रखते जाएए, सारे natural number आपको आजाएंगे, ये एक infinite set है, set infinite भी होते हैं, finite भी होते हैं, ये जरूर ध्यान रखें, लोगों को लगता है कि set में जो numbers होते हैं, वो finite होते हैं, ऐसा नहीं है, natural number is infinite sets, इसमें infinite number है, 1, 2, 3, 4, dot, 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 infinity, तो natural number की बात यहाँ पर complete हुई, complete इसलिए मानते हैं कि हमें इतना knowledge होना चाहिए, गड़ित में और गड़ित में numbers के बारे में जानने के लिए, natural number में इतना proper knowledge हमें होना चाहिए, हम suppose ऐसे कि दिखा गया, कि fx equal to x plus 1, आपको इस फंक्शन में डाल रहे हैं, और x belongs to capital, मैंने कि अब आप x की जो value आशाइन करेंगे, वो natural number ही होने चाहिए, 1 या 2 या 3 या 4, तो यह दया रखें, कि इसका जो proper notation है, उसको दया रखें, अब यह x जो है, natural number की family से belong कर गया, ठीक ह जैसे कि कोई mobile हम लोग यूज़ कर रहे है, आज की date में mobile का बहुज़ा train है, उनके version upgrade होते हैं, तो number system भी इसी तरीके से है, जैसे कि हम लोग कोई series आती है, उसके बाद एक और आता, एक और आता, और आता, जैसे software है, OS है, तो XP फिर और, फिर और, फिर और, तो पुराने व होई, तो फिर हम लोग क्या करते है, उस number system का नया नाम दे दिया गया, whole number बताने वाले है, whole number से लगाओ इसलिए भी है, कि whole number में natural number के साथ एक zero और आट कर दिया गया, अब zero, जो Indian होगे, उनके लिए बहुत ज़्यदा proud की बात है, क्योंकि zero की सुरुआत, zero का exploration, zero के बाद आरवर्ड जी ने किया था, वो एंग Indian mathematician है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए whole number में zero का हो जाना, एक मारे लिए proud बात है, गर बाली बात है, तो natural number में केवल zero को बढ़ा दिया गया, whole number में, sorry, मतलब जो word था, वो word बस जो बोला है, natural number में zero बढ़ा दिया गया, इसको बापर क्या होना चाहिए, whole number में zero, zero बढ़ाया गया, तो natural number में के साथ zero और आने से नया version जीसे अपग्रेड होता है, तो उसी तरीके से आप समझ जाए, कि whole number को माना गया है, ठीक, छलिए देखते हैं, topic of whole number ना करते हुए, हम लोग एक बार पूरा हमने यहाँ पे summarize क आप देख लिए कि natural number में zero को आड़ करने से एक नया number system बनाया गया, जिसको बोला गया है, whole number, बास के बल जीरो का यहाँ पर extra include किया गया, जिससे कि यह number नया system बन गया, उसको डबलू से denote किया गया, whole number में सुरुआज 0 से हो रही, फिर 1, 2, 3, यहाँ पर भी difference consecutive numbers का 1 है, यह दिखाया गया कि natural number subset है, whole number का, natural number whole number के अंदर आते हैं, ठीक है, ओके, मतलब does not contain whole number, whole number contains natural number, ठीक, next में आगे बढ़ते हैं, integer को हम आप टोडियूस कर रहा है, integer के वाँ जानते है, integers denoted by capital I, capital I तो I for integer हो गया, बढ़ एक बात धहार रखे कि Z से भी denote करते हैं, तो Z for, अब Z से denote करते हैं, इसलिए ध्यान रखे कि I तो हमें comfortable लगता है, बढ़ Z को भी ध्यान रखे कि Z is also notate the integers, देखे हमने यह दिखाने कोसिस किया कि सारे natural number थे, उस natural number में एक number बढ़ा, तो सारे यह whole number हो गया, अब इन सारे numbers को पलट दिया गया, 1 को पलट दिया गया with negative sign, यहां दिखाया गया, with negative sign, तो 1 को जब पलटे के आगे सागे sign negative लगा दिया, तो minus 1 हो गया, 2 को पलट दिया गया, minus 2 गया, minus 3, minus 4, आप जैसे जैसे इधर जा रहे थे, बढ़ रहे थे, इधर जा रहे घट रहे हैं, तो सारे यह सब जाके क्या हो गया है, in teasers, तो natural number में 0 बड़ा, whole number, और फिर हमने क्या किया, सारे natural numbers को bit sign negative लगा के इधर पलट दिया, तो हमारे पास सारी जो number system में सारे numbers आए, उनको बोला गया, in teasers, छिक, कुछ चीज़ों को मैंने figure out किया है, हो सकता है कि आप जब पहली बार देखें तो आपको uncovered है, फील हो बड़ हम क्या कर है, तो अभी तक हम इतने ही numbers को जान पाए है, इसको हमने categorize कर दिया, यहां से लेके यहां तक, जिन numbers को आप natural number बोलते थे, आप उनको positive integer बोले जाने लेगा, इनको हमने natural number बोला गया था कि नहीं बोला था, तो आप natural, ऐसा नहीं है कि natural number आप बोलना बंद कर देंगे, पॉस्टिव इंटीजर तो z plus कर दो, या i plus, suffix में plus कर देंगे, तो positive integer consider किया गया, इतने सारे numbers जो negative में थे, उनको negative integer, obviously z minus, इतना समझ गया हो गया, अगर 0 के साथ लेते हैं, 0 के साथ यह लेते हैं, देखि यह positive है या नहीं है, positive है, तो इनका नाम, मैंने को बना, रात नही है, तो इसका एक मतलब होता है, दिन भी है, और साम भी है, ठीक है, रात नहीं का मतलब है, दिन भी है, और साम भी है, तो यह positive बाले और 0 के साथ, तो non-negative बोलेंगे, क्या बोलेंगे, हाँ, इस बाद जहाना के, जब हम ऐसे number इनको भी लेते हैं, 0 को भी लेना पड़ रहा है, तो non-negative बोलेंगे, इसका मतलब हमने पहले बताया था whole number, क्या था, तो whole number को non-negative integer बोल सकते हैं, got it, 0 के साथ, इन सारे numbers को negative आल लेंगे, तो negative ले रहे हैं, तो non-positive, negative ले रहे हैं, और 0 भी ले रहे हैं, तो क्या हो गया, non-positive, यानि 0 क्या हुआ, 0 के वेज़ बढ़ non-negative है, negative नहीं है, और non-positive है, यह धाया रखे, ना ही यह positive की कैटागरी में है, और ना ही negative की कैटागरी में, 0 ऐसा है, क्यों हम लोग इंडियन है, हम लोग उने ऐसा number ढून दिया है, जो क्या है, ना negative है, ना positive है, तो यह जहाँ भी जाएगा, तो non लग जाएगा, got it, मु introduce करा रहे हैं, बहुत ही interesting है, और इसकी definition कभी भी पूछी है, तो सबको आती है, सबको आती है, मैंने जब भी, यह मैरे practically experience है, कि मैंने जिससे भी rational number की definition पूछी, उसको सबको आता है, वो बोलते हैं, कि वो numbers जिनको P upon Q के form में दिया जाए, लिख सकें, वो सारी numbers rational number होंगे, चली हम देखते हैं, कि यह definition बाकर में सही है नहीं है, एक हम example के तौर पे लेते हैं, कि कोई lady है, तो यानि कि ladies साड़ी पहनने से, ladies dress पहनने से, क्या वो ladies हो जाएगी, तो ऐसे यह definition भी है, कि अगर आपने बोला कि P upon Q में लिखना, अगर rational number है, तो उसी तरीके से, कि अगर ladies dress up कर दिया जाए, तो क्या वो ladies बन जाएगी, नहीं, उसका gender भी important होता है, तो इस बात को ध्यान रखें, इस बात को हम लोग अभी proof करेंगे, rational number किस तरीके से विभिन है, अलग-अलग हैं, और जैसी rational पढ़ लेंगे, हमारा topic complete होगा, हम लोग पूरे real numbers को पढ़ लेंगे, थोड़ा सा और वेट करें, ठीक, definition आपके सामने है, definition में हमने figure out किया है, कुछ चीजों को हमने यहाँ पर highlight किया है, बहुत important है, जैसा कि मैंने मुला कि P upon Q के form में आप बताते हैं, यह उस तरीके से कि बहुत सारे ऐसे नाटक आते हैं, जहाँ पर males को females की तरीके से प्रेस क पुल ना दे, देखिए यहाँ पर कैसे दिखाते हैं, P upon Q के form में, P integer है, Q integer है, Q not request to 0 के, definition कहाँ फेल हो सकती है, जैसे कि आपन 2 upon 3 लिया, तो okay, क्योंकि P upon Q के form में है, और P or Q integer है, okay, rational number हो गया, यह rational number है, आपने 0.5 लिया, तो P upon Q के form में नहीं है, उस मर बोला गया है, कि वो लिखे जा सकते हैं, तो हम यहाँ ध्यान दें, कि 0.5 by 1 करेंगे, हटाएंगे, 10 आएगा, तो 5 by 10 होगा, इसको लिखेंगे, तो 1 by 2, तो हम इसको इस तरीके से लिख पा रहे हैं, लिख पा रहे है, rational number है, यानि कि जो भी decimal में numbers होंगे, वो rational number हो जाएंगे, इस तरीके स अब अगर आप देखें, रूट 3, जैसे 2 की बात करें, तो 2 तो रहे हो, rational number है कि नहीं, तो 2 by 1 कर सकते हैं, 2 by 1 कर सकते हैं, 3 को भी क्या, 3 by 1 कर सकते हैं, 0 by 1, तो सारे natural number क्या हो गए, सारे natural number, सारे whole number, इस सब क्या हो गए, rational number, integer भी minus 1 है, minus 2 है, minus 3 है, 2, 5, 4 जो भी है, वो सा जगाते हैं, जो को, रूट 3 by 1, तो हमने इसको P upon Q के form में लिख दिया, तो आपने का definition दी कि P upon Q के form में जो लिखे जा सकते हैं, वह ही rational number है, देखें, मैंने लिख दिया, अब यह fail का, आपको पता ही, रूट 3 rational number नहीं है, इस rational है, तो P upon Q के form लिखा, अब हमारी बार ही यह परादी, P integer है, तो रूट 3 क्या integer है, रूट 3 integer नहीं है, तो यह भी rational number नहीं है, बात को द्यान दे, rational number इसलिए नहीं है, तो P upon Q के form में लिखे जा सके, P integer हो, Q integer हो, Q not equals to 0, यह पूरा-पूरा statement आप बोलेंगे, कि कितनी भी जल्दबाजी में हो, ठीक, irrational numbers, irrational numbers पे देखा जा नहीं है, बहुत सारी knowledge दी जाए, तब भी आभी rational number के में नहीं जान पाएंगे, simple definition है, कि जो rational नहीं हो, जो rational नहीं हो, वो क्या होंगे, irrational number, यह proof कर दी कि rational नहीं है, तो किस category में चला जाएगा, irrational, मतलब हम लोगों के लिए सबसे अच्छी definition क्या है, कि rational नहीं होना क्या है, irrational जैसा कि अभी बताई चुके हैं कि जो rational नहीं हो, वो ही rational होगे, यह पर वही लिखा गया, इंग्लिस में, numbers, those are not rational, is called irrational number, irrational, i double r, a, इसको denote करेंगे, क्योंके ऊपर suffix में या तो dash लगा दीजिए, या क्योंके suffix में small c लिख दीजिए, यह irrational की category में आ जाते हैं, root 3, root 5, root 7, root 11, pi, e, इस साई के numbers हमारे irrational number होंगे, देखें, root 3, root 5, root 7, यहाँ पर हमने दिखाया है, कि यह irrational है, e exponential जो है, वो भी irrational है, pi का मान, 22 बड़े 7 हमें पता है, 3.14 पता है, इसको अगर देखा जाए, तो p upon q के form में लिखा गया, p और q और integer भी है, सारी definition rational number की follow कर रही है, फिर भी इसको rational number बोला गया है, इसके पीछे एक reason है, उस reason को हम लोग देखते हैं, उससे और clear होगा rational और irrational के बारे में, ठीक है, तो board पे कुछ हमने लिखा है, उसको समझने का प्रियास करते हैं, दो property हमने लिखी हैं, और यह property किन numbers के लिए apply हो रहे हैं, वो ध्यानते हैं, numbers 2000 in decimal form, म 0.25, 0.345, बार का मतलब है, इस बार का मतलब होता है, 0.345, again 345, 345, ऐसी repeat करता रहेगा, तो अगर decimal form में numbers लेते हैं, तो उनकी दो characteristic है, recurring, repeating, मतलब अभी देखते हैं कि recurring और repeating का मतलब क्या है, odd terminating, इन दोनों property, इन दोनों characteristic के बारे में देखते हैं, कि है क्या है, हमने personal number के form में numbers लिये हैं, तो 1 by 4 जब लेते हैं, तो उसको अगर passively divide किया जाए, तो हमने शुरुआत में, जो बहुत ही elementary level पर ये knowledge है, मैस की, हमने देखो dividation आपके सामने किया है, तो देखे कि dividation दो अंक तक गया, और उसके बार terminate हो गया, ठीक है, तो ये terminate हुआ तो इसक क्या हो गया, terminate हो गया, तो ये वाला और ये वाले terminating condition में आ गया है, 1 by 7 को लेते हैं, तो 1 by 7 को हो सकता कि साइद कभी आप इतना divide, लंबा divide करे ही न, इसलिए मैंने दिखाया है, खुद करके देखा है, आप देखिए कि हर step में आगे बढ़ते जले आ रहे हैं, इसारे यह हो गया, 10 आ गया, अब 12 फिर से कानी शुरू जाएगी नहीं, मतलब फिर इसके बाद क्या आने वाला है, फिर 1 आएगा, फिर 4 आएगा, फिर 2 आएगा, फिर 8 आएगा, फिर 5 आएगा, फिर 7 आएगा, फिर 1 आएगा, तो ये भाग कभी भी terminate नहीं होगा, कितने बार भी आएगे, होता जाएगा, ये एक repeating condition है, क्या है, repeating recurring, जैसे 1 भाई 3 को आप भाग दें, आप देखेंगे 3 का 1 में भाग देंगा, आपके सामनी दे देते हैं, point लेंगे, 10 आजाएगा, 3 बार जाएगा, 9 होगा, फिर 1 आएगा, फिर 10 हो जाएगा, फिर आप क्या करेंगे, 3 ब करते हैं, अगर numbers, इन दोनों में से कोई भी एक property फालो करता है, तो वो number क्या होगा, rational number होगा, क्या होगा, rational number, ठीक, हमने यहाँ पर board पे एक statement लिखा है, आप note कर लें, क्योंकि important है, numbers express in decimal form, जब आप उसको decimal form या convert करें, जैसे यहाँ पर decimal form में हमने उनको convert किया है, they follow either property, को एक time पर एक ही करेंगे, या तो वो terminating condition में आए, या वो repeating condition में आए, तो उनको क्या बोलेंगे, यहाँ पर ध्यान दे हाईलाइट किया है, rational number, वो क्या हो जाएंगे, rational numbers, अब आगे देखते हैं कि pi और exponential ये rational number की category में क्यों नहीं आए, ठीक, चलिए तो हम जो समझाना चाहत आप समझने का प्रयास करें, जैसे हमने pi का एक मानिया लिखा हुआ, 3.1421312223 तो देखें ऐसा है, exactly है नहीं, ऐसा कुछ ऐसा है नहीं, मगर एक ऐसी value थी, 3.1 फिर आगे जाके उसमें बहुत आगे तक research हो रहा है, बहुत आगे तक, ना ही वो कभी value terminate हुई, मतलब उसको रुका नहीं और नहीं उसमें pattern आया, मतलब नहीं वो repeat की condition में कभी आ पाई, और नहीं कोई pattern ऐसा बनी नहीं पाया, तो pi कमान लगबग 3.14 के बरावर रख दिया गया, बर pi exactly 3.14 नहीं होता है, pi irrational है, irrational को rational से match नहीं करा सकते हैं, अब जैसे देखें हमने 22 बड़े 7 को 22 i7 को बन आ जाएगा, फिर 4 आएगा, फिर 2 आएगा, फिर 8 आएगा, फिर 5, 7 तो यह repeat हो जाएगा, क्या हो जाएगा, repeat, एक pattern मिल गया हमारा, कि इस value को हम लोग बार-बार जब डिवाइट करने हैं, तो repeating condition में आ गया, यह unrepeated condition था, तो अगर terminating नहीं है, repeating condition में है, तो वो irrational हो ज तो option जो सही होगा, वो क्या होगा, nearly about 22 by 7, एक बात जरू ध्यान रखें, अगर आप accurate पड़ रहे हैं, पाई is near about 22 by 7, पाई is not exact 22 by 7, क्योंकि यह rational है, और यह क्या है, irrational, rational यह rational कभी बराबर नहीं हो सकते हैं, हाँ, एक बात आप ध्यान रखें कि जैसे कि हम लोग अपने percentage ब 75 परसेंट बता देते हैं, तो उसी तरीके जे बोल चाल की भासा में, हम लग बख चीजों को evaluate करते हैं, ऐसे ही यहा देखा गया कि पाई कैसा मान है, जिसको हम कभी practically याद नहीं कर पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे, फिर उससे निप्ता कैसे जाए, इसलिए एक value उसके about ध्यान रखें कि पाई irrational है और 22 by 7 क्या है, रशनल है, यह दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते हैं, लगबख बराबर हैं, ऐसे questions आते हैं, knowledge point of view से पूछा जा सकता है, तो अब ध्यान रखें, rational, irrational, अलाग अला category में यह दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं, ठीक है, अन्त में topic को theoretically नहीं आजाके हमने figure out किया है, आपको समझें, यहाँ पर दिखाया है कि सबसे छोटा set जो होगा, वो natural number है, फिर whole number, फिर integer, फिर rational number और super set जो है, numbers का real numbers, super set जो है, यह super set है, सबसे बड़ा set है, यानि यह सारे sets को contain किये हैं, और irrational number भी real number है, ऐसे हमने figure out किया, याद करने का तरीका आप समझ सकते हैं, natural number सबसे inner part में है, फिर उसके बाद whole number, इसका मतलब whole number natural number को contain किये है, उसके बाद integer इन दोनों को contain किये है, rational number, natural whole number integer को contain किया है, इन सब को मिलके और extra कुछ number से मिलके बना हुआ है, real world में यह सारे भी आते हैं, और इनका इन से कोई connection नहीं है, isolated है, इस बात को इस figure को ध्यान रखें, आज छोड़ी और मोटी मोटी बातों में हमने एक नया एक छोटा सा concept रखा है, उस concept को आप देखें, ऐसे ही कुछ जो out of walks topic होंगे, जो हमारे topic रूटीन में चलना है, उनके अलावा कुछ topic ऐसे होंगे, कुछ लोगों नहीं हमसे बोला है कि यह बात भी बहुत important होती ही, लोग hesitate करते हैं, तो उनकी बात को मैंने consider किया है, और बहुत छोड़ी बातों पर भी हम लोग यहां बात करेंगे, जिससे कि आप सहेज हों, ऐसी बात जो हापको hesitate करती है, confidence, confidence build up होना बहुत बड़ी बात है, और हो सकता कि ऐसी बातों की बातों को भी बहुत importance देती है, हम लोग 2 plus 2, 4 में भी कहने में, यह हमारा mantra है, जब भी हम पूछते हैं बच्चों से कि 2 plus 2 क्या है, तो लोग बहुत ही smile के साथ 4 बोलते है, आप भी यही गानक आईगे, और मैंसको आगे एक नए मुकाम पर लेके पहुचाएंगे हम लोग, थैंक यू, और एक नए आइडिया के साथ आएंगे हम लोग,